अगर आपने ये वीडियो देख लिया है या आपके तकी वीडियो बहुच चुका है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबा कि आप हमें आपका फीडबेक शेयर कर सकते हैं काफी सारे यूजर का कहना है कि हमको नौटिफिकेशन नहीं मिल पा रही है तो गाइस अभी कुछ यूटूब इंडिया में थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है तो आपको इस चैनल को यहां पर सब्सक् कैसे करना है तो वही इस वीडियो में फटा फटा कवर करेंगे ठीक है अगर आपका कोई भी सवाल सुझाओ सिकायत प्रॉब्लम हो तो प्लीज लीव दे मैसेज कमेंट सेक्शन बिलो वीडियो की नीचे आप कमेंट करके जो भी प्रॉब्लम में पूस सकते हैं हम कोसिस कर जल से जल आपकी कमेंट का रिपलाई करने की और दूसरी बात आप अलग-अलग जगे प्रॉब्लम को जैसे की सेयर कर रहे हो आपको अगर आपको कोई ज्यादा एरर आ रही है या कोई भी जैसे की मचमोर प्रॉब्लम तो ऐसी कंडिशन जिसमें की स्क्रिंसोर्ट पड़े तो आप हमें स्क्रिंसोर्ट मेल कर सकते हैं जिसका इमैल आईडी मेरे चैनल के आपको यहां पर यहाँ जैसे की चैनल खुला है और यहां एबाउट सेक्शन में आप जाओगे तो यहां पर आपको इमाइल आईडी मिल जाएगी या तो वीडियो के नीचे डिस्किशन में वाट्सप हेल्प डेक्स नंबर भी दिया है सिसको टैक के चैनल का और इसी चैनल का तो वहाँ से आप हेल्प ले सकते हैं स्क्रिन्ट भेज़के ठीक है ना और भी कुछ लिंक्स दी है तो जैसे कि फेस्बुक ट्विटर से भी zesedd का आपको सबसे पहले याद यहीं रखना है कि इतके पहले के वीडियो में हमने आप लोगों को बताया था कि आपको के वई सी अपरू कैसे करना है अधार लिंक नहीं है तो आपको उसमें एड्यिश्ट कैसे करना है ठीक है जिश्टका वीडियो अलेटी बन चुका है व www.epfoindia.joe.ekyc की वेबसाइट पर आना है ठीक है घबराना नहीं है यह वेबसाइट का लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे अल्रीडी दे दिया है अगर मैं भूल जाता हूं तो आप मुझे बता सकते हैं लेकिन मैंने अल्रीडी दे दिया है तो आई-डव्यू की वेबसाइट पर जा रहा है आपको ठीक है तो यह जो पोर्टल आपको यह जो दिख रहा है यह तो मेंन वेबसाइट है एपीएफ इंडिया की और यह ओफिसियल पोर्टल है जैसे कि आदे को लिखा है एक वाइसी पोर्टल ये तो आपको छेल्डा नहीं है ये फिल्ड ओफिसर के लिए होता है ये आपके काम का नहीं है लेकिन यहाँ पर नीचे देखो फॉर इपीएफ मेंबर पर आपको यहाँ पर दीख रहा होगा ठीक है ना तो आपको लिंक यू एन आधार पर क्लिक कर देना है क्योंकि आज का एक छोटा समने टॉपिक लेकर आये है आपके लिए कि आपको डारेक्टली यू एन से आधार को कैसे लिंक करोगे ठीक है तो आपको इस वेबसाइट पर आजाना है लिक मैंने नीचे वीडियो के डारेक्ट करेगा आपको, तो वेट करना है, आपको ठीक है तो यहां पर दीको, यहां पर झालेंगी से लिखा है Link UK, UN with आधार, डारेक्टली की बात हो रही है ठीक है, अगर आपका यहां पर UN number इंटर करते हो, ठीक है जैसे ही इंटर करोगे आप तो by default automatically यहाँ इंटर करके यहाँ कहीं भाली जगे में क्लिक कर देना है और मेरा suggestion रहेगा कि mobile से करो तो ठीक ही है आप laptop, desktop से यह कोशिज करो कि EBF का काम computer से ही करो ठीक है यह मेरा suggestion रहेगा आप से mobile में काफे सारी गरबड़ी हो जाती है इसलिए कोशिज करो कि आप system का use करो ठीक है फ्रेंट तो यहाँ पर UIN नंबर एंटरी करने के बाद यहाँ खाली जगे में क्लिक करोगे तो by default server आपका data phase कर लेगा और आपका नंबर एंडर करना है और सब्मिट पर क्लिक कर देना है तो इस टाइप से आपका आधार यूएन से डारेक्ली लिंक कर सकते है और पर हमें कुछ बाते शेयर करूँगा आपसे पहला काम आपको याद रखना है कि मान लोग तो मेंने भी टेस्टिंग किया है यहां पर अभी आपको इससलिए बता रहा है रेल टाइप पर कि आगर आपको doesn't कंशे कंव से कंच 519 करना है सांथ रहना है फोन पर वीड करना है ओटीप का क्योंकि कुछ सर्वर अटेपन नहीं कर पा रहा है यह अभी EPFO में यह मैंने देखा है आज में काफी परिशान था एक OTP नहीं आ पाया था जिसे कि एक online claim transfer का मैं नहीं try किया था तो तो OTP नहीं आता है तो 30 सेकंड लग जाते है तो आपको उसको wait करना है ठीक है और उसके बाद भी आपको EPF के use के लिए जैसे कोई बीचे आप PDF डाउनलोड करें EPF से claim कर दिया उसके बाद वह जो refresh नंबर का जो पूरा data आता है वह डाउनलो हो जाए ऐसी कुछ-कुछ problems आ रही है तो डाउनलोड होने में आपको problems करेंगा ठीक है तो OTP में कुछ problems आती है भी तो OTP का आपको wait करना है 30 सेकंड में लगभग 10 सेकंड में से ही पहले OTP आ जाता है कुछ-कुछ operators है जिसमें की OTP आने की problems है तो OTP के लिए आपको wait करना है एकदम से exit नहीं कर देना है ठीक है अब आप जैसे link करोगे तो by default आपको इसको track करना पड़ेगा कि क्या हुआ आपका status केसा है क्या करना पड़ेगा ठीक है तो आपको यहां पर submit करेंगे आपका UN number आधा से attach हो जाएगा उसका status चेक करने के लिए यहां पर exit पर click कर देना ह है थोड़ा side slow चल रहा है लेकिन आप proper करोगे तो आ जाएगा ठीक है यहां पर देखो फ्रेंड की for EPFO मेंबर की निचे है जैसके मैंने आपको आता था लिंक UN with आधार और यहां पर track e-kyc no your customer ठीक है track kyc पर click करोगे यह अलगी type का portals है तो इसलिए आपको बातों का ध्यान रखना है UN number entry करना है track e-kyc पर click कर देना है तो आप यहां पर directly आपका status check कर सकते है ठीक है बस यहीं तक सापरेंड है यहां पर और इसमें कुछ बाते में बता दू कि आपको अगर आपका UN number already activate है ठीक है तो channel की यहां पर playlist में जाके आप वो वीडियो दे सकते है जैसे कि यह यह देखो है जो वीडियो आपको सामने दीख रहा है यह वाला वीडियो how to generate UN directly याने कि आपका बड़ा ही आसान तरीका हो जाएगा आधार की through ही direct UN number generate कर सकते हो लेकिन आगर आधार लिंक नहीं होगा ना तो आपको कही सारी problems face होने पड़ेगी इसका पूरा detail में वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगे जैसे कि यह वीडियो दिख रहा है आपको यहाँ पर UN को कैसे एक्टिवेट करें इंड्रॉल कैसे करें डेट ऑफ बर्थ करेक्शन नेम करेक्शन ठीक है फादर नेम करेक्शन का वीडियो प्लेलिस में नीचे मिलेगा आपको उसमें करेक्शन में मिल जाएगा ठीक है ना अगर आप फ्रेंट चाहते हो कि EPFO ESIC के वीडियो देखे तो इस चैनल पर आ सकते हो आप जिस चैनल पर अभी यह वीडियो देख रहे हो तो इसका लिंक मैंने आपको दिया है तो चैनल पर आके आप इससे भी सब्सक्राइब करके एरर को लेके मैंने इसलिए हर वीडियो के नीचे एक इमेल आइडी दे दिया है ठीक है तो आपको करना किया फ्रेंड जो एरर मैसेज है उसको स्क्रीन सॉट लेना है और उस इमेल आइडी पर आपको भेज देना है तो EPF इंडिया की तरफ से जल्दी से रिफलाई आएग आपको तो उसमें भी परिशान नहीं होना है ठीक है और भी कुछ प्रॉब्लम्स आ रही है तो आप प्लीज हमें कमेंट में पूश सकते हैं कोसिस करेंगे आपको रिपलाई करने की या तो आपका एक प्रॉपर उसका वीडियो बनाके चैनल पर आपको अप्लोड गहीं न है तो और भी मेल में जैसे कि आपको फुछ दो चार में कमेंट से यहां पर कवर कर लेता हूँ लेकर और फादर नेम को लेकर फादर नेम का का काफी सारा वेडि़ी आ रहा हूँ तो फादर नेम का विडियू पहले हूँ यहां पर चैनल में आपको प्लैलिस में मिलेगा हो यहां पर जाके देखना है आपको इसे चैनल पर EPFO UNESIC या तो यूटूब पर सर्च करके आप डारेक्टली चैनल पर जा सकते हैं उसके बाद में आपको जो SQL error आ रहा है तो email ID नीचे दिया है EPF इंडिया को डारेक्टली आप mail कर दीजिए या तो मुझे mail कर दीजिए तो मैं आपको सो process बता दूगा आपको कैसे करना है ठीक है फ्रेंट तो और भी आपका फ्रेंट कोई भी सवाल सुझाओ शिकायत हो तो leave the message comment section मिलो फिर में किसी best or tech top amazing video के साथ मिलता हो like करे share करे and subscribe now channel thank you for watching and bye bye you झाल झाल झाल